हेलो मेरे फूडीज़, cookified with rani में आप सभी का स्वागत है। अगर आप जिम जाते हैं या वेट लूज़ कर रहे हैं या वेट लूज़ करने की सोच रहे हैं ना, तो ये चारों रेसिपी आपके बहुत काम आने वाली है। तो आइए जल्दी से रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। रेसिपी ना बहुत Easy recipe है। तो सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर करूँगी fruit chaat की रेसिपी। तो मैंने लिया है यहाँ पर सेब। तो सेब को ना हम इस तरह से लंबे टुकड़ों में काट लेंगे। चाहो तो fruit chaat के अंदर सेब को पतली स्लाइस में काट के भी डाल सकते हैं या फिर इस तरह से छोटे टुकड़े करके भी डाल सकते हैं। तो सभी सेब को मैंने यहाँ पर काट लिया है। तो सेब को तो हमने काट लिया है, अब काटेंगे स्ट्रॉबेरी को। और स्ट्रॉबेरी के ऊपर जो ग्रीन कलर की पत्तियाँ हैं ना, इसे काट के अलग हटा देंगे और स्ट्रॉबेरी को हम इस तरह से दो टुकड़ों में कर लेंगे। चाहो तो स्ट्रॉबेरी को इससे छोटा भी कर सकते हैं। स्ट्रॉबेरी से ना आप काफ़ी चीज़ें बना सकते हैं, जैसे आप इसे आइसक्रीम बना सकते हैं, जैम बना सकते हैं, स्ट्रॉबेरी शेक बना सकते हैं या फिर केक के ऊपर इसे डेकोरेट भी कर सकते हैं। और स्ट्रॉबेरी का जो टेस्ट होता है ना, वो खट्टा भी होता है और मीठा भी होता है ना। एक बार स्ट्रॉबेरी लेके आई थी, मतलब बहुत पहले लेके आई थी, तो वो तो आपको टेस्ट करने नहीं देते हैं कि स्ट्रॉबेरी खट्टी है या फिर मीठी है, क्योंकि वो बॉक्स के अंदर होती है। तो वो इतनी खट्टी थी जब मैं उसको लेके आई थी, बहुत ज़्यादा खट्टी थी। रेड रेड स्ट्रॉबेरी कितनी अच्छी लग रही है ना। कीवी एक ऐसा फल है जो और फलों के हिसाब से ना थोड़ा सा महंगा ही होता है। और फल भी महंगे होते हैं, लेकिन कीवी ना और फलों के हिसाब से महंगा होता है, जैसे अमरूद, केले, सेब, संतरा, इन फलों के हिसाब से। और एक कीवी आता है तीस रुपये का, और फलों के हिसाब से ना ये बजट से बाहर ही रहता है। लेकिन कीवी ना आपके शरीर में जो कम प्लेट्स होती हैं उसको बढ़ाने में बहुत मदद करता है। आपको कीवी भी ज़रूर खाना चाहिए। तो आप कीवी को भी हम छील लेते हैं। कीवी ना बिल्कुल भी टाइट नहीं होता है, बहुत ही सॉफ्ट होता है, जिससे ये आसानी से छिल जाता है। fruit chaat को बनाने के लिए ना आपको जो भी फ्रूट्स पसंद है वो आप इसमें डाल सकते हैं, या फिर इन फ्रूट्स में से आप कुछ फ्रूट्स को स्किप भी कर सकते हैं। कीवी को हमने छील लिया है। अब इस तरह से ना हम कीवी को गोल में काट लेंगे। कीवी फल भले ही छोटा है, लेकिन जो इसके फ़ायदे होते हैं ना वो काफ़ी अच्छे होते हैं। इसके अंदर vitamin C, vitamin A, vitamin K, potassium और भी बहुत सी चीज़ें होती हैं। तो अब बात कर लेते हैं ऑरेंज की। ऑरेंज खाने से ना आपकी स्किन ग्लो करती है और इसके अंदर विटामिन सी होता है। मैंने ले लिया है यहाँ पे ऑरेंज। अब इसे छील लेते हैं और इसको छील लेना बहुत ही आसान है। आप इसे बिना किसी चाकू के छील सकते हैं, वो भी अपने हाथों से। अभी अब अपनी आंखें बंद कर लीजिए और अब होने वाला है ये। और ऑरेंज छीलते वक्त अगर आपने ऐसे नहीं किया तो किया ही किया। फ्रेंड्स ऐसे होते हैं ना कि आप ये घर पे खा रहे हो या फिर स्कूल में खा रहे हो ना, तो जब भी वो खा रहे होते हैं तो आपको बिना बताए आपके ये मुँह पे मार देते हैं। आपने अपनी आंखें खोल लिया ना, क्योंकि वीडियो इतनी अच्छी है उसे आप मिस थोड़ी ना करोगे। संतरे का जो टेस्ट होता है ना वो खट्टा मीठा और रस से भरा होता है। संतरा ठंडा होता है, इसलिए ना कुछ लोग इसे ठंड में खाना पसंद नहीं करते हैं, इससे परहेज रखते हैं। और कुछ लोग ना संतरे का जूस पीना पसंद करते हैं और कुछ लोग इसे ऐसे ही खाना पसंद करते हैं। तो दोनों तरीके से ही सही लगता है, आप चाहे खिला दो या फिर पिला दो, मैं तो दोनों तरीके से ही खुश हूँ। और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि संतरे के अंदर ना काफ़ी मात्रा में विटामिन सी होता है, जो कि इम्यूनिटी को मजबूत बनाता है।
बात कर लेते हैं अनार की, और कुछ लोग ना अनार को ऐसे ही खाना पसंद करते हैं और कुछ लोग अनार का जूस पीना पसंद करते हैं। अनार ना बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं होता है, बल्कि ये बहुत टाइट होता है, लेकिन अनार के भी ना बहुत से फ़ायदे होते हैं। अनार खून की कमी को पूरा करता है और इसके अंदर vitamin C, B, fibre, zinc, iron ऐसी बहुत सी चीज़ें होती हैं। तो अब बात कर लेते हैं बनाना की। बनाना हमें कुछ नहीं है, बनाना मतलब केला, और केला ना और फलों के हिसाब से बहुत ही सस्ता होता है। अगर आपको ज़्यादा तेज़ भूख लगी है ना तो आप तीन से चार केले खा लीजिए, उससे आपका पेट भर जाएगा, या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि उससे आपका पेट भारी भी हो जाएगा। और जिन लोगों का फास्ट होता है ना वो लोग भी ज़्यादातर केले ही खाते हैं। तो अब केले को छील लेते हैं, और केले को छीलना सबसे आसान होता है, संतरे से ज़्यादा आसान होता है केले को छीलना। अब चाकू की मदद से ना हम गोल में इस तरह से केले को काट लेंगे। केले खाने के भी ना बहुत से फ़ायदे होते हैं, केले खाने से ना आपका वज़न बढ़ता है। अब आप चाहो तो एक गिलास में दूध या फिर अलग से केले खा सकते हैं, या फिर बनाना शेक बनाकर भी पी सकते हैं। और बनाना शेक पीने से ना आपका वज़न जल्दी ही बढ़ेगा। तो केले हमने यहाँ पे सारे काट लिए हैं, तो अब जल्दी से fruit chaat को बनाना भी शुरू करते हैं। तो मैंने लिया है यहाँ पर बोल। तो सबसे पहले मैं इसके अंदर डालूंगी सेब। अब आप सोच रहे होंगे कि सबसे पहले इसके अंदर सेब ही डालने हैं, जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं। मेरे हाथ में ना सबसे पहले सेब आ गए थे, इसलिए मैंने वो डाल दिया है। आप कोई सभी फ्रूट सबसे पहले डाल सकते हैं। अब डाल देंगे केला, रस से भरा हुआ अनार, डालेंगे कीवी, और मेरे पास ना एक चीज़ और है, वो है ये चेरी। अगर आप fruit chaat के अंदर चेरी डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब डाल देंगे खट्टे मीठे और रस से भरे हुए संतरे, डालेंगे स्ट्रॉबेरी। तो सारे फ्रूट्स हमने बोल के अंदर डाल दिए हैं। fruit chaat के अंदर ना तरबूज, अमरूद, चीकू, पपीता, अपने कोई भी फ्रूट्स डाल सकते हैं। तो फ्रूट्स को तो हमने बोल के अंदर डाल दिया है। अब इसके अंदर मैं डालूंगी चाट मसाला। आप चाट मसाले की जगह ना काला नमक भी डाल सकते हैं। अब हम सभी फ्रूट्स को उथल और पुथल कर देते हैं, मतलब ऊपर नीचे अच्छे से मिक्स कर देते हैं, ताकि जो हमने इसके अंदर मसाला डाला है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। नीचे जो फ्रूट्स थे ना उसे हमने ऊपर कर दिया है, और इसके अंदर ना मुझे चाट मसाला थोड़ा सा कम लग रहा है तो मैं इसके अंदर और डाल रही हूँ। तो ये लग रहे हैं ना बिल्कुल मार्केट जैसी fruit chaat, जैसे आप बाहर जिम जाते वक्त खाते हैं या फिर जिम से आते वक्त खाते हैं, फिर ऑफिस जाते वक्त खाते हैं। तो इसको ना बिल्कुल हम सर्व भी वैसे ही करेंगे जैसे आप बाहर खाते हैं। फिट और हेल्दी रहने के लिए ना आपको फ्रूट्स खाने ही चाहिए, क्योंकि फ्रूट्स के अंदर विटामिन, protein, आयरन, जिंक ऐसी बहुत सी चीज़ें होती हैं। चाहे आप फ्रूट्स को काट के खा लीजिए या फिर इसका जूस पी लीजिए। फ्रूट्स को हमने प्लेट में डाल दिया है। अब इसके ऊपर ना मैं थोड़ा सा चाट मसाला और डालूंगी। और जो लोग जिम जाते हैं या फिर डाइटिंग करते हैं ना, ये उनकी हेल्दी डाइट में भी शामिल होता है।
तो ये लीजिए, healthy fruit chaat बनकर तैयार हो चुका है। और फ्रूट्स खाना किसको पसंद नहीं है? फ्रूट खाना ना सभी को बहुत पसंद है और मुझे भी बहुत पसंद है। और डॉक्टर्स भी बोलते हैं कि आपको ना रोज़ फ्रूट्स खाने ही चाहिए, क्योंकि इससे आपके शरीर में जो खून की कमी होती है वो पूरी होती है और जो बीमारियाँ होती हैं ना वो दूर रहती हैं। चाहे आप सेब खाइए या फिर कीवी खाइए, जो भी फ्रूट्स आपको पसंद है ना वो आप खा सकते हैं। तो अब हम बनाने वाले हैं हमारी दूसरी रेसिपी, जिसे हम बनाएंगे उबले हुए अंडे से। तो मुझे ना इसका नाम समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या रखूँ, तो मैंने सोचा कि इसका नाम रख देते हैं उबला अंडा चाट रेसिपी। संडे हो या फिर मंडे, रोज़ खाओ अंडे, ये कहावत तो आपने सुनी ही होगी ही। चलिए फिर अंडे की भी चाट बनाना शुरू करते हैं। तो अंडे को ना मैंने पहले ही उबलने के लिए रख दिया था, जो कि उबल चुके हैं। और जैसे मैंने इसकी प्लेट हटाई ना, इसकी सारी भाप कैमरे पे आ चुकी है। तो कैमरे को अच्छे से साफ़ कर देते हैं ताकि मैं जो भी बना रही हूँ ना वो आपको अच्छे से दिखे। अब अंडे को हम भगोने से प्लेट में निकाल लेते हैं, जो कि हमने निकाल लिए हैं। अब सबसे आसान तरीका मैं बताती हूँ आपको अंडे छीलने का। तो अंडों को ना इस तरह से आप हल्के हल्के से स्लिप पे पटकिए, दोनों हाथों के बीच में रख कर ना इसे इस तरह से रब कर लीजिए और फिर छीलिए। कितनी आसानी से ना ये अंडे छिल जाएंगे। मैं ना इसे धीरे धीरे इसलिए छील रही हूँ क्योंकि ये गर्म है। मैं ना आपको दूसरा तरीका भी बताती हूँ अंडे को आसानी से छिल जाने का। एक भगोने के अंदर ना आप ठंडा पानी डालिए, पानी भी आप ले सकते हैं। अब उसके अंदर रखिए आप अंडे और उसके ऊपर ढक दीजिए एक प्लेट। आप ये किसी बंद टिफिन में भी कर सकते हैं। फिर आप टिफिन को हिला दीजिए, जैसे कि लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट करते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से, लेकिन ज़्यादा तेज़ की मत हिलाना। छिलके ना फिर अपने आप आसानी से उतर जाएंगे, आपको इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। ये था दूसरा सबसे आसान तरीका अंडों को छीलने का। अंडों को हमने छील लिया है। अब चाकू से ना हम बीच में से इस तरह से अंडे को काट लेंगे। आप अंडे को ना दो टुकड़ों में भी काट सकते हैं इस तरह से, या फिर इसके चार टुकड़े भी कर सकते हैं। इसी तरह से हम बाकी के अंडों को भी काट लेंगे। और सर्दियों में होने वाली बीमारियों से भी अंडा हमें बचाता है। अंडे के अंदर protein होता है। हेल्दी और फिट रहने के लिए और बीमारियों से दूर रहने के लिए ना लोग इसे अपनी डाइट में शामिल करते हैं। आपको पता है अंडे को ना protein का सबसे अच्छा सोर्स माना जाता है। आप अंडे को ना कैसे भी बनाकर खा सकते हैं। आप चाहो तो उसकी भुर्जी बना के खा सकते हैं या फिर ब्रेड ऑमलेट बनाकर खा सकते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा जो आपको फ़ायदा करेगा ना वो आपको उबला हुआ अंडा ही फ़ायदा करेगा। तो अंडों को काट कर मैंने प्लेट में रख दिया है। अब अंडों के ऊपर मैं डालूंगी काला नमक। आप काले नमक की जगह ना चाट मसाला भी डाल सकते हैं या फिर सफ़ेद नमक भी डाल सकते हैं। तो काला नमक हमने अंडे के ऊपर लगा दिया है। अब अंडों के साथ ना मैं रखूंगी बारीक कटा हुआ प्याज और थोड़ा सा प्याज ना मैं अंडे के ऊपर भी डालूंगी। अंडे के ऊपर बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी डाल सकते हैं या फिर बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल सकते हैं। और अगर आप अंडे के ऊपर हरी मिर्च और हरा धनिया डाल के नहीं खाते हैं ना तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। तो ये लीजिए, उबला अंडा चाट बनकर तैयार हो चुका है। और उबले हुए अंडे खाने किसको पसंद नहीं है, फिर चाहे छोटे हो या फिर बड़े, सभी को उबले हुए अंडे खाने पसंद है। अब हम बनाएंगे हमारी तीसरी रेसिपी, जिसे हम बनाएंगे मिल्क कॉर्नफ्लेक्स से।
अगर आप डाइटिंग कर रहे हैं ना तो ओट्स और कॉर्नफ्लेक्स सबसे अच्छा ऑप्शन है। अगर आप सुबह के नाश्ते में कुछ हेल्दी खाना चाहते हैं ना तो आप कॉर्नफ्लेक्स बनाकर खा सकते हैं। तो मैंने लिया है यहाँ पर कॉर्नफ्लेक्स का पैकेट, जिसका प्राइस है ट्वेंटी रुपीज़ और ये ना दूसरे फ्लेवर में भी आता है जो कि है स्ट्रॉबेरी। तो आपको जो भी पसंद है ना वो वाला कॉर्नफ्लेक्स आप ले सकते हैं। तो मिल्क कॉर्नफ्लेक्स बनाने के लिए हमें सबसे पहले दूध को उबालना है। तो मैंने गैस पे रखा है दूध। दूध में उबाल आ चुका है, अब गैस को बंद कर देते हैं और दूध को ना हम एक बोल में डाल देते हैं। और दूध मैंने यहाँ पर लिया है एक कटोरी, क्योंकि मुझे कॉर्नफ्लेक्स के अंदर ना कुछ ज़्यादा दूध पसंद नहीं है। अगर आपको ज़्यादा दूध पसंद है ना तो आप एक कटोरी से ज़्यादा दूध डाल सकते हैं। अब गर्मा गर्म दूध के अंदर डालेंगे काजू। आप काजू की जगह किशमिश भी डाल सकते हैं या फिर बादाम भी डाल सकते हैं, जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद है वो आप डाल सकते हैं। डाल देंगे इसके अंदर कॉर्नफ्लेक्स। कॉर्नफ्लेक्स ना सबसे आसान और कम समय में बनने वाला ब्रेकफास्ट है। और अब डालेंगे इसके अंदर एक चम्मच हनी। हनी डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आपको ऑफिस जाने में जल्दी हो रही है ना तो आप ये कॉर्नफ्लेक्स बनाकर खा सकते हैं। कॉर्नफ्लेक्स को वज़न घटाने की डाइट में शामिल किया जाता है। इसमें कैलोरी बहुत ही कम होती है। कॉर्नफ्लेक्स को ना आप ठंडे दूध में मिलाकर भी खा सकते हैं या फिर इसे गर्म दूध में मिलाकर भी खा सकते हैं। जैसे भी आपको खाना पसंद है ना वैसा आप खा सकते हैं। इसे तो हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो हेल्दी ब्रेकफास्ट मिल्क कॉर्नफ्लेक्स बनकर तैयार हो चुका है। कॉर्नफ्लेक्स में आप चीनी का यूज़ ना करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। चीनी की जगह ना आप हनी का यूज़ करें और इसे आप अपने तरीके से बना सकते हैं। इसके अंदर स्ट्रॉबेरी डाल सकते हैं, ब्लूबेरी डाल सकते हैं, जैसे भी आपको इसे खाना पसंद है ना आप इसे वैसा बना सकते हैं। या फिर आप इसके अंदर मीठे फल काट कर भी खा सकते हैं और इसे अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं। तो आपको मेरी ये मिल्क कॉर्नफ्लेक्स की रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना। तो अब बनाने वाले हैं हमारी लास्ट और चौथी रेसिपी, मतलब उसे बनाना नहीं है, उसके बारे में मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ। तो मैंने लिया है यहाँ पर एक प्लेट। अब इसके अंदर हम डाल देंगे मखाने और इन मखानों को ना मैंने देसी घी में रोस्ट करा हुआ है। चाहो तो मखानों को ऐसे भी खा सकते हैं या फिर इसे रोस्ट करके भी खा सकते हैं। रोस्ट करके ना ये ज़्यादा क्रंची हो जाते हैं। कुछ लोग ना इसे फ्राई करके और उसके अंदर मसाले डालकर भी खाते हैं। तो जैसे भी आपको मखाने खाने पसंद है ना वैसे आप खा सकते हैं। तो मखानों को हमने एक साइड कर दिया है क्योंकि अब बारी है काजू की, और काजू का जिक्र ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता है। काजू मीठी चीज़ों में तो डाला ही जाता है, साथ के साथ अगर आप मसालेदार कोई भी सब्जी बना रहे हैं ना तो उसकी ग्रेवी में भी काजू डाला जाता है, जिसकी वजह से सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है। काजू के अंदर फैट होता है जो कि आपकी वज़न बढ़ाने में मदद करता है। काजू को हम और भी साइड कर देते हैं क्योंकि अब बारी है बादाम की। और मैंने सुना है कि बादाम खाने से ना याददाश्त तेज़ होती है। ये ना सिर्फ कहने वाली बातें होती हैं। अगर आपको लगता है कि बादाम खाने से याददाश्त तेज़ होती है ना तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। ज़्यादा बादाम खाने से क्या होगा? हम्म, मैं बताऊँ ज़्यादा बादाम खाने से क्या होगा?
ख़त्म हो जाएंगे।
बादाम ना गर्म होते हैं, अगर आप गर्मी में ज़्यादा बादाम खाते हो ना तो ये आपके शरीर में गर्मी करेगा। इसीलिए पहले आप बादाम को पानी में भीगने के लिए रख दीजिए, उसके बाद आप बादाम को खा सकते हैं, तब वो इतने गर्म नहीं होते हैं। और ड्राई फ्रूट्स में भी ना काफ़ी चीज़ें आती हैं, जैसे काजू, बादाम, छुआरा, किशमिश, मुनक्का, मखाने, पिस्ता, अखरोट और मूंगफली भी, भी बहुत सी चीज़ें आती हैं ड्राई फ्रूट्स में, जिसका नाम तो मुझे पता भी नहीं है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स में खाया जाता है ना वो है बादाम, पिस्ता, काजू, अखरोट, किशमिश। यही चीज़ें ड्राई फ्रूट्स में ज़्यादा खाई जाती हैं। और ये है पिस्ता, जिसके अंदर है नमक और उसके ऊपर है बहुत मोटा कवर। और जो लोग जिम जाते हैं ना वो इन सभी ड्राई फ्रूट्स को पीस कर दूध में मिलाकर पीते हैं, जिसे बोलते हैं मिल्क शेक। आप mix dry fruit milk shake भी बोल सकते हैं। वो लोग भी ना अपने आप को फिट, हेल्दी और स्ट्रॉन्ग रखने के लिए पीते हैं। आप इसे सुबह या फिर शाम में पी सकते हैं। आपको इन चारों में से सबसे ज़्यादा कौन सी पसंद आई मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो अगर आपको मेरी ये चारों रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट में मुझे ज़रूर बताना कि आपको मेरी चारों रेसिपी कैसी लगी। अब मैं आपको मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, मुझे ऐसे ही प्यार करते रहिए। टेक केयर, बाय बाय। और ज़्यादा से ज़्यादा ना आप मेरी इस रेसिपी को शेयर करना अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ।